आज हम बात करेंगे कि durefishan saleem और sonya hussain में से कौन ज़्यादा फेमस और कौन ज़्यादा अच्छी अदाकारा हैं। तो बगैर वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं इस वीडियो को। Durefishan Saleem 14 जनवरी 1996 को लाहौर में पैदा हुई, जबकि sonya hussain 15 जनवरी 1991 को Karachi में पैदा हुई। इस हिसाब से durefishan saleem की उम्र बनती है अब तक 28 साल और sonya hussain की उम्र बनती है 32 साल। Durefishan Saleem ने अपने कैरियर का आगाज़ एक supporting actress के तौर पर Dil Ruba ड्रामा से 2020 में किया, जबकि sonya hussain ने भी अपने कैरियर का आगाज़ 2011 में एक supporting actress के तौर पर दरीचा ड्रामा से किया। sonya hussain ने इस एक साल के दौरान कोई बड़ा हिट ड्रामा नहीं दिया, जबकि अगर बात की जाए durefishan saleem की, durefishan saleem ने ड्रामा सीरियल ishq murshid और ड्रामा सीरियल Khaie में अपनी बेहतरीन अदाकारी को तो मनवाया, लेकिन उसके साथ साथ ये दोनों ड्रामास बहुत ज़्यादा हिट रहे और इनको खूब पजीराई मिली। sonya hussain और durefishan saleem दोनों ने अभी तक मुख्तलिफ कैरेक्टर्स को टच किया है और अपनी अदाकारी के जौहर लोगों को दिखाए हैं, लेकिन जिस तरह से durefishan saleem जिस कैरेक्टर को प्ले करती हैं बिल्कुल उसी कैरेक्टर में ढल जाती हैं और देखने वालों को कभी durefishan saleem नहीं बल्कि हमेशा वो कैरेक्टर नज़र आता है। यह खासियत फ़िलहाल हमें sonya hussain में नज़र नहीं आई। हो सकता है कि आने वाले वक्त में अपनी परफॉर्मेंस से sonya hussain अपने आप को एक बेहतरीन अदाकारा मनवाने में कामयाब हो जाएं, लेकिन फ़िलहाल अगर sonya hussain और durefishan saleem का कंपैरिजन किया जाए तो durefishan saleem sonya hussain से अच्छी अदाकारा मानी जाती हैं। अब अगर बात की जाए इनके फॉलोअर्स की, तो sonya hussain के फॉलोअर्स हैं 3.1 मिलियन और durefishan saleem के फॉलोअर हैं 4.7 मिलियन। इतना बड़ा फ़र्क तो नहीं है इन दोनों के दरमियान, लेकिन फ़र्क मौजूद है, जिसकी वजह से acting और फॉलोअर्स के मामले में durefishan saleem sonya hussain से काफ़ी ज़्यादा आगे रहती हैं। ये थी हमारी रिसर्च और हमारा एनालिसिस। आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं हमें कमेंट्स के ज़रिए लाजमी बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर लाजमी क्लिक कीजिएगा।